डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है हॉस्पिटल में और क्लिनिक में। जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं Diclofenac sodium injection का उपयोग कब किया जाता है, मरीज़ को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा Diclofenac sodium injection मरीज़ को लगाया जाता है। ये इंजेक्शन कितना एमएल का आता है, कितना एमएल मरीज़ को लगाना होता है, मरीज़ को कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी रहती है, या फिर कौन कौन सी तकलीफ़, क्या मरीज़ को क्या दिक्कत रहता है, तब ये इंजेक्शन लगाया जा सकता है। इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। ये इंजेक्शन दर्द की समस्या में दिया जाता है, जैसे कि अगर बॉडी में किसी भी प्रकार का दर्द रहता है, उस दर्द की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज़ को लगाया जाता है। जैसे कि अगर किसी के सर में, यानी अगर उसके सिर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा Diclofenac sodium injection मरीज़ को लगाया जाता है। और यदि किसी के हड्डियों में किसी प्रकार का दर्द रहता है, या फिर हम कह सकते हैं अगर किसी की हड्डियों में किसी प्रकार का क्रैक हो गया, चोट लग गया है, या फिर फ्रैक्चर की समस्या आ गया है, तब डॉक्टर के द्वारा उस दर्द को ठीक करने के लिए Diclofenac sodium injection मरीज़ को लगाया जाता है।
और
जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग गठिया से संबंधित किसी भी प्रकार का दर्द रहता है, जैसे कि गठिया में उठने में, बैठने में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, गुट कुट या फिर चुट चुट की आवाज़ आता है, गांठों में गांठों में दर्द लगातार बना रहता है, तब उस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा, यानी एक प्रकार से हम कह सकते हैं गठिया की दर्द को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा Diclofenac sodium injection लगाया जाता है।
है।
किडनी स्टोन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है, जैसे कि जब किसी के किडनी में अगर वहाँ पर हम कह सकते हैं पथरी की समस्या रहती है, जहाँ तो आपको पता ही होगा पथरी का दर्द कितना भयानक दर्द होता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है, जिससे आपके जो किडनी में पथरी की समस्या है वो उससे ये ठीक कर देता है, यानी उस दर्द को ये आराम कर देता है।
है।
आर्थराइटिस की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। इंजरी की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे अगर किसी को घाव हुआ है और घाव की समस्या में उसे काफ़ी ज़्यादा दर्द की प्रॉब्लम हो रहा है, तब उस दर्द की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा Diclofenac sodium injection लगाया जाता है।
है।
हड्डियों का दर्द है या फिर जोड़ों का दर्द है या फिर रोमेटाइटिक अर्थराइटिस की समस्या है, तो इन सारी प्रॉब्लम में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। इस इंजेक्शन का उपयोग माइग्रेन दर्द की समस्या में किया जाता है, यानी अगर किसी के सिर में आधे सिर के आधे साइड में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, जिसे अधकपारी कहा जाता है, तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। या फिर अगर किसी के बॉडी में किसी कारणवश बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो उस दर्द की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन मरीज़ को लगाया जाता है। या फिर अगर किसी के कमर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, उठने बैठने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा Diclofenac sodium injection लगाया जाता है। और जैसे कि जब किसी के दांत में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, या फिर दांत का जब डॉक्टर ऑपरेशन करते हैं, तो उस समस्या में ये इंजेक्शन लगाया जाता है, जिससे जो उसके दांत क्या दर्द है वो ठीक हो जाता है। ये इंजेक्शन आईएम और आईबी दोनों रूट से दिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर इस इंजेक्शन को इंट्रामस्कुलर यानी आईएम रूट से ही देते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा आप अपनी मर्ज़ी से ना लें।